कमेंट्स इतने ज़्यादा आ रहे थे, भैया आप हिंदी मीडियम हिंदी मीडियम के ऊपर वीडियो बना रहे हो, तो फाइनली तुम लोगों की यार इंग्लिश मीडियम के ऊपर वीडियो आ गई है। बस तुम लोगों को ये ये क्वेश्चंस कंप्लीट कर लेने हैं। और ये जो कल का तुम लोगों का बोर्ड एग्जाम होने वाला है, मतलब इतना अच्छा जाने वाले है मुझे खुद नहीं पता है ना। और ये फेक पेपर से दूर रहो यार प्लीज, मतलब कितना ही जाओगे फेक पेपर, वो लोग कितने ही तो फेक पेपर डाले, मतलब हर, अगर उनका हर पेपर रियल होता तो इतने सारे पेपर रियल डालते, है ना। तो बस वीडियो देखो, ये इंपॉर्टेंट बस सात क्वेश्चन है, सात क्वेश्चन ये कंप्लीट कर लो। लास्ट प्रीवियस ईयर में हर साल पूछे जा रहे हैं, तो कंप्लीट करो। ओके चलो देखो वीडियो।
तो अब जो तुम लोगों का जो कल पेपर होने वाला है, सबसे पहले तो घबराना नहीं है, मतलब फ्रीली माइंड जाओ यार, बहुत इजी जाएगा। जो तुम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो ना कि भैया टफ पेपर आता है, बहुत टफ पेपर आता है, तो ईजी आता है, ठीक है। और साथ में हाँ, अगर आपके स्कूल में वॉच अलाउड है तो वॉच ज़रूर पहन के जाना, अगर नहीं अलाउड है तो फिर क्या कुछ कर सकते हैं, है ना। और एक ऐसी कुछ ट्रांसपेरेंट किट लेके जाना, देखो ऐसी, ये तो नहीं कह सकते ट्रांसपेरेंट, लेकिन ऐसी रहती है बिल्कुल ट्रांसपेरेंट वाइट कलर की, तो ऐसी किट ले जाना। और पेन पेंसिल ब्लू ब्लैक, ठीक है, स्केच पेन बिल्कुल नहीं ले जाना है, ठीक है। चलो यहाँ पर आपका साइंस इंग्लिश मीडियम का ये ये क्वेश्चंस करने हैं और आपको क्या गलती नहीं करनी है, ठीक है। जब भी आपको सीट मिले तो एग्जैक्टली क्वेश्चन ऐसे डालना है। अब आप लोग ब्लैक पेन से डाल सकते हो और उसे थोड़ा डार्क कर देना, ठीक है, टीचर्स को फर्स्ट इंप्रेशन में पसंद आ जाना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद जब भी कुछ भी लिखो तो इसमें गैप वन वन फिंगर का गैप होना चाहिए, हर आंसर में वन वन फिंगर का गैप होना चाहिए, ठीक है, जिसमें क्लियर हो, है ना, क्वेश्चन आंसर जो हो ना वो क्लियर हो, ठीक है। चलो ये क्वेश्चंस कर लेना, क्योंकि देखो यार अपने पास टाइम उतना ज़्यादा है नहीं, तो आंसर्स आपके नेक्स्ट वीडियो में आएंगे या तो टेलीग्राम पर अपलोड कर दिए जाएंगे, तो टेलीग्राम से सभी बच्चे जुड़ जाओ और इंस्टाग्राम से भी जुड़ जाओ। Toppers solution ninety I D है, काफ़ी फेक चैनल है लेकिन अपना एक ही चैनल है Toppers solution ninety, one lakh seven thousand follower हैं अभी रिसेंट में, तो वहाँ से जुड़ जाओ। सेकेंड है, अब आपको आंसर कैसे लिखना है और कैसे टीचर्स के माइंडसेट के साथ खेलना है, मतलब अब टीचर जो पढ़ना चाहे उसे वो नहीं पढ़ाओ, जो अपन उसे पढ़ाना चाहे उसे वो पढ़ाओ, ठीक है। कैसे, how does vaccine work in our body, जो वैक्सीन का काम होता है अपनी बॉडी में क्या काम होता है। तो अब आपको जो आंसर ये लिखना है ना पर्टिकुलर, अब टीचर क्या पढ़ेगा, टीचर की नज़र जाएगी यहाँ, यहाँ और यहाँ। वो मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो बाकी तो सब एक जैसा लिखा है लेकिन यहाँ कुछ गलत लिखा हुआ है, ठीक है। तो टीचर देखेगा यार यहाँ सही लिखा है इसने, हाँ चलो सही है, फिर इसने यहाँ क्या लिखा है, तो आपने यहाँ मेन चीज़ को हाईलाइट किया है और वो समझ जाएगा कि यार हाँ बंदे ने कुछ तो किया है, क्योंकि देखो उसके पास बंडल ऑफ कॉपीज आते हैं, दो हज़ार कॉपी, तीन हज़ार कॉपी, ठीक है। तो अब वो कंफ्यूज हो जाता है यार इतनी सारी कॉपीज को चेक करते करते, है ना। तो अगर आपके सामने इतनी क्लियर कॉपी आई तो वो यार पढ़ेगा, हाँ यार मेन मेन टॉपिक्स पढ़ेगा, किट, ठीक है, मिल जाएंगे मार्क्स, ओके। और उसके बाद तुम लोगों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये हो गया, what is the difference between fertilizer manure के बारे में कर ही लेना है। नेक्स्ट है वैक्सीन इन our body, मतलब वैक्सीन अपनी बॉडी में कैसे वर्क करती है वो तो आपको पता होगा, नॉर्मल क्वेश्चन है।
ये जो क्वेश्चन है ना, ये दो जितने भी क्वेश्चन बता रहे हैं हर साल पूछे जाता है, लेकिन ये वैक्सीन वाला क्वेश्चन अभी रिसेंट दो सालों में ऐड हुआ है, ठीक है। Compare L P G and wood as a fuel. अब ये कब से आ रहा है? I think two thousand and twelve twelve thirteen से ये क्वेश्चन रिपीटेड हर साल आ रहा है, अलग अलग सेट में आ जाता है, हर साल आ रहा है। Compare L P G as wood as fuel. अब बोलोगे भैया बोर्ड तो पहले उतना था नहीं, तो ऐसा था ना कि हर स्कूल में ये क्वेश्चन रहता है एंड हर एग्जाम में ये वाला, जैसे कोई भी स्कूल ले लो, कोई भी स्टेट बोर्ड ले लो, हर जगह ये क्वेश्चन आते ही आते हैं। नेक्स्ट है what is biodiversity, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन भी आपको आना चाहिए, what is biodiversity. इसके आंसर्स आपको मिल जाएंगे, don't worry. नहीं मिलते हैं अगर हम चैनल पर अपलोड नहीं कर पाते हैं तो ये आपको आंसर गूगल पर मिल जाएंगे। ईजी डालोगे, वॉइस से डालोगे what is reproduction, what are the modes of reproductive in animals, तो वो गूगल ऐसे टुड़ुक करके आंसर आपको दे देगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what what do you understand by the chemical effect of electric current. अब ये काटाफीटी हमने क्यों करी है? अब इस काटाफीटी में देखो, इस काटाफीटी में क्या क्या अंतर है। इसमें सिर्फ एक लाइन खींची है तो टीचर को उतना ज़्यादा गंदगी नहीं दिख रही, लेकिन यहाँ जो अपन ने ऐसे गूद देते हैं, ये चीज़ गूदा गादी नहीं करनी है, ठीक है। अपन लोगों को ज़्यादा कट काट फीट नहीं करनी है उतनी ज़्यादा, जैसे अगर अपन से गलती हो गया कट कर दो इतना हल्का सा, लेकिन कुछ बच्चे क्या करते हैं ऐसे गूद देते हैं, काट फीट देते हैं, मतलब बहुत गंद टाइप मचा देते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ अपन को दूर रहना है उससे, उस चीज़ को अवॉइड करना है, ठीक है। यहाँ सिर्फ एक लाइन खींची, अलग हो गए, ठीक है। नेक्स्ट है what do you understand by the chemical effect of electric current, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट है स्प्रिंकल, ये वाला स्प्रिंकल वाला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। स्प्रिंकलिंग स्प्रिंकल वाला, what do you sprinkle fine powder on a carrom board, तो ये अपने कंप्लीट क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो जो अपने पाँच पाँच नंबर के क्वेश्चन और कर लेना, तो उसके लिए इस वीडियो पर अपन लोग लाइक एम रखते हैं हंड्रेड लाइक्स का, ठीक है। हंड्रेड लाइक्स जल्दी से कंप्लीट करा दो। नेक्स्ट वीडियो फाइव मार्क्स की जल्दी से आएगी। देखो अभी गिनती के कितने ही दिन, दस पंद्रह बीस दिन मेहनत कर लो, अपना रिजल्ट सुधर जाएगा, क्योंकि आगे जाके आपको बोर्ड्स टेंथ बोर्ड देनी है, ट्वेल्थ बोर्ड देनी है, मतलब मेन तो अभी टेंथ बोर्ड देनी है, अभी एट्थ बोर्ड हो गई, ठीक है। तो इसमें अगर आप अच्छा इफेक्ट करोगे तो टेंथ में भी बहुत अच्छा इफेक्ट करोगे, ठीक है। और ये रियल पेपर से दूर, मतलब ये जो फेक यूट्यूबर्स हैं इनसे दूर रहो और अपनी पढ़ाई पे फोकस करो, हमारी वीडियोस देखो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखो और फोड़ दो कल एग्जाम में, ठीक है। चलो okay guys, best of luck.